तो सबसे पहले हम यहाँ पे रिकॉर्ड्स देखते हैं, क्योंकि रिकॉर्ड्स जान लेंगे तो बिहेवियर का पता चल जाएगा, कंडीशन का पता चल जाएगा, ज़मीन चीज़ों का पता चल जाएगा, तो मैच का भी पता चल जाएगा कैसे चलेगा, कौन से प्लेयर रन मारेंगे, कौन से प्लेयर विकेट निकालेंगे। लेकिन यहाँ से ना अब आपको वीडियो ध्यान से देखनी है, ध्यान से सारी चीज़ों को समझना है। brabourne stadium mumbai में अभी तक ipl के तेरह मैच खेले गए, जिसमें से टारगेट डिफेंड हुआ पाँच मैच में, टारगेट चेज हुआ आठ मैच में, यानी ज़्यादातर मैचों में क्या होता है, टारगेट चेज होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन सेवेंटी सेवन, टारगेट चेज की बात करें वन सेवेंटी थ्री, एक सौ तिहत्तर से नीचे स्कोर बनेगा। दस मैच में से आठ मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें वन एट्टी नाइन, एक सौ नवासी प्लस स्कोर बनेगा, दस मैच में से आठ मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। वन सेवेंटी थ्री से वन एट्टी नाइन के बीच में टारगेट होगा, आप समझ जाना मामला बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। दोस्तों ये जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ ना, आपको कहीं और भी पता नहीं चलेगी। हाईएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का दो सौ बारह रन जो कि मुंबई इंडियंस के नाम पर है। लोएस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का वन फिफ्टी वन नाइन विकेट, ये भी मुंबई इंडियंस के नाम पर है। अगर हम इस मैदान पे हाईएस्ट टोटल चेज की बात करें दो सौ दस रन, जिसे लखनऊ सुपर जायंट्स ने चेन्नई सुपर किंग्स के सामने ipl 2022 में किया था। लोएस्ट टोटल डिफेंड की बात करें वन फिफ्टी वन, जिसे मुंबई इंडियंस ने राजस्थान रॉयल्स के सामने ipl 2010 में किया था। आप देख सकते हैं लोवेस्ट टोटल डिफेंड हुए, हाईएस्ट टोटल चेज हुए, कुछ भी हो सकता है यहाँ के मैदान पे। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें एक सौ पचास के नीचे फर्स्ट इनिंग में अभी तक एक भी बार स्कोर नहीं बना, मतलब इस मैदान पे लो स्कोरिंग मैच अभी तक एक भी नहीं हुआ। एक सौ पचास से एक सौ उनहत्तर के बीच में तीन बार स्कोर बन चुका है। एक सौ सत्तर से एक सौ उनासी के बीच में सात बार स्कोर बन चुका है। एक सौ नब्बे या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में तीन बार स्कोर बन चुका है। तो स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद क्या लग रहा है, यही लग रहा है यहाँ पे जो मैच होते हैं ना ज्यादातर हाई स्कोरिंग मैच होते हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ का जो पिच है ना बिल्कुल सपाट है, बैटिंग के लिए बहुत ही ज्यादा जबरदस्त है। हेल्प की बात करें, न्यू बॉल से थोड़ा बहुत तेज गेंदबाजों को हेल्प करता है, बिल्कुल थोड़ा सा जो बॉल होता है उनका स्विंग करता है एक आध दो बार और थोड़ा सा एक्स्ट्रा बाउंस मिलता है। उसके बाद जब बॉल पुराना हो जाता है तो थोड़ा बहुत स्पिनर को हेल्प करता है, बिल्कुल थोड़ा बहुत। लेकिन आप सबको पता है सेकंड इनिंग में ड्यू आ जाती है, जब ड्यू आ जाती है तो बैटिंग करना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। स्पिनर गेंदबाज ग्रिप नहीं बना पाते, तेज गेंदबाज यॉर्कर नहीं डाल पाते, तो जो बॉल होता है स्किप करके बैट पे बहुत अच्छे से आता है। इसलिए यहाँ पे जो ज़्यादातर मैच होते हैं ना वो हाई स्कोरिंग मैच होते हैं। अगर हम इस मैदान पे दोनों टीमों के परफॉर्मेंस की बात करें, पंजाब किंग्स ने दो मैच खेला, एक जीता एक हारा, मतलब पंजाब किंग्स यहाँ के मैदान पे एक जीता एक हारा, बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं कह सकते। गुजरात टाइटंस की बात करें, पहली पहली बार यहाँ के मैदान पे मैच खेलेगा तो क्या होगा, क्या होगा, क्या जो होगा चलो जानते क्या होगा, बस वीडियो को ना ध्यान से देखते रहना। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे पंजाब किंग्स के, जिन्होंने अभी तक तीन मैच खेला, दो मैच जीता, एक मैच हारा। अगर हम इस मैच में इनके खेमे में चेंजेस की बात करें, भानुका राजापक्सा की जगह पे जॉनी बेयरस्टो आएंगे, बाकी की जो प्लेइंग इलेवन होगी बिल्कुल सेम होगी। गुजरात टाइटंस की बात करें, विजय शंकर की जगह पे मे भी किसी नए लड़के को मौका मिल सकता है, ये फिफ्टी फिफ्टी हो भी सकता है या फिर विजय शंकर को एक मौका और मिल सकता है। इसके अलावा जो पूरी टीम है ना बिल्कुल सेम रहने वाली, क्योंकि दो मैच खेला गुजरात टाइटंस ने, दोनों मैच जीता है। तो यहाँ के पिच पे दोनों टीमें कैसी परफॉर्मेंस करेंगी चलो जानते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पंजाब की बल्लेबाजी की।
भाई साहब जो इनकी बल्लेबाजी है, क्या खतरनाक बल्लेबाजी है। नाम देखो नाम, Mayank Agarwal, Shikhar Dhawan, Jonny Bairstow, Liam Livingstone, Shahrukh Khan, Jitesh Sharma, Odean Smith. मतलब ये बल्लेबाज एक बल्लेबाज चला वन मैन आर्मी की तरह खेलेगा, अपनी टीम को मैचेस जिता देगा। यहाँ का जो पिच है ना वो भी बैटिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, तो सोने पे सुहागा हो गया। लेकिन लेकिन सामने है गुजरात टाइटंस की गेंदबाजी जो कि बहुत ही ज़्यादा कमाल की है, तो इतना आसान ना होने वाला, लेकिन फिर भी ये संभाल लेंगे क्योंकि एक बल्लेबाज के चलने की देरी है, मैच इनके हाथ में आ गया। वहीं अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो इनकी गेंदबाजी बहुत ही अच्छी चल रही है, क्योंकि राहुल चाहर लगातार सभी मैचों में बढ़िया गेंदबाजी करें। तेज गेंदबाजों की बात करें तो अर्शदीप सिंह और कगिसो रबाडा बढ़िया गेंदबाजी तो करते थे, लेकिन इनका जो चौथा पांचवा गेंदबाज था थोड़ा सा एक्सपेंसिव होता था। लेकिन वैभव अरोड़ा के आने के बाद ना ये भी मतलब प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, तो इनकी गेंदबाजी बहुत ही बढ़िया है। लेकिन यहाँ का जो पिच है गेंदबाजों के लिए ज़्यादा कुछ है नहीं, और सामने है गुजरात टाइटंस की बल्लेबाजी जिनके अंदर भी दमखम है, तो इनके लिए ना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। गुजरात टाइटंस की बात करें, अभी तो बताया जो इनकी बल्लेबाजी है काफ़ी ज़्यादा सॉलिड परफॉर्मेंस कर रही है, विजय शंकर को साइड में कर को इनको हटाकर। शुभमन गिल की बात करें, पिछले मैच में वन मैन आर्मी की तरह खेला था। मैथ्यू वेड एक मैच में बढ़िया, एक मैच में फ्लॉप। हार्दिक पांड्या जिस तरह से फॉर्म में दिख रहे हैं ना, सामने वाली टीमों के लिए खतरे की घंटी है। राहुल तेवतिया बोला था, नाम तो सुना होगा, भूल गए थे, याद दिला दूं, Rahul Tewatia is back. Killer Miller यानी कि डेविड मिलर फिर से फॉर्म में आ गए, पहले जैसा इनका रूप दिख रहा है। अभिनव मनोहर सदरांगनी, ये लड़का क्या गजब की खेलता है, तो इनकी बल्लेबाजी बहुत अच्छी है और यहाँ का जो पीछे बैटिंग के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। लेकिन सामने पंजाब की गेंदबाजी जो कि ठीक ठाक है, खराब नहीं कह सकते, तो इनके लिए भी थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। लेकिन मुझे लगता है ये सब कुछ साइड कर देंगे, आज के मैच में बहुत मारेंगे। अगर हम इनकी गेंदबाजी की बात करें तो इनकी गेंदबाजी बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त है, क्योंकि इनके पास मोहम्मद शमी जो कि न्यू बॉल से ना गेंद को ऐसा हिलाते हैं ना, कोई वैसा हिला ही नहीं सकता। उसके बाद रफ्तार के सौदागर लॉकी फर्ग्यूसन और वरुण एरॉन, करामाती खान को तो भूल ही गए। करामाती खान ऐसे गेंदबाज है ना, जहां जाते हैं बस इनका ही जादू चलता है, कोई भी टीम हो, कोई भी मैदान हो, कुछ भी हो। लेकिन यहाँ का जो पिच है गेंदबाजों के लिए ज़्यादा बढ़िया है नहीं। और सामने है पंजाब किंग्स की बल्लेबाजी जो कि सबसे ज़्यादा खतरनाक है, सबसे ज़्यादा पावर हिटर है, तो इनके लिए आसान नहीं होगा। लेकिन ये गेंदबाजी वो है, कोई भी मैदान हो, कोई भी टीम हो, कोई भी प्लेयर हो, बढ़िया करके चले ही जाते हैं। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो पंजाब किंग्स की बल्लेबाजी और गुजरात टाइटंस की गेंदबाजी बहुत ही ज़्यादा बेहतर नजर आ रही। तो हम कह सकते हैं ये जो मैच है बल्लेबाजी वर्सेस गेंदबाजी, और मुझे लगता है जो आज का मैच होगा ना, गुजरात टाइटंस के जीतने के चांसेस थोड़ा सा ज़्यादा नजर आ रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं हुआ कि पंजाब किंग्स ये मैच जीत नहीं सकता या गुजरात टाइटंस ये मैच हार नहीं सकता। क्रिकेट मैच है, कभी भी कुछ भी हो सकता है। बस मुझे ऐसा लगता है गुजरात टाइटंस के जीतने के चांसेस थोड़ा सा ज़्यादा नजर आ रहे हैं, पंजाब किंग्स के थोड़ा सा कम। बाकी जो फाइनल प्रेडिक्शन होगी ना, वो प्रेडिक्शन वाली वीडियो में बना के जरूर बताऊंगा, तो प्रेडिक्शन वाली वीडियो मेरी जरूर देखना अगर आपको फाइनल प्रेडिक्शन चाहिए। बाकी अब हम बात करते हैं यहाँ पर फंटासी क्रिकेट के, देखते हैं कौन से प्लेयर हमारे लिए बढ़िया हो सकते हैं आज के फंटासी क्रिकेट टीम के लिए। तो अगर हम यहाँ पे करंट परफॉर्मेंस की बात करें बल्लेबाजों की, तो मयंक अग्रवाल नौ मैच तीन रन बना चुके हैं, मतलब बढ़िया फॉर्म में। पिछले सीजन इस सीजन की बात करें अभी तक इनका बल्ला उस तरह से चला नहीं, पहले मैच में बढ़िया पारी आई थी लेकिन उसके बाद बढ़िया पारी नहीं आ पाई। तो मयंक अग्रवाल इस मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो मयंक अग्रवाल को अपनी टीम में आप रख सकते हैं। शिखर धवन तीन मैच एक सौ इकसठ रन। शिखर धवन मतलब बहुत अच्छी परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन पहले मैच में बहुत अच्छी बल्लेबाजी करी थी। बाकी धवन तो गब्बर है, गब्बर कब फॉर्म में आ जाए क्या पता। तो गब्बर मुझे लगता है इस मैच में इस बैक बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाले, तो आप इन्हें भी अपनी टीम में रख सकते हैं। शुभमन गिल की बात करें, दो मैच खेला गुजरात टाइटन के लिए, 84 बनाया, जो कि पिछले मैच में बहुत अच्छी इनकी पारी है, 84 मारे थे, उससे पहले वाले मैच में जीरो पे आउट हो गए थे। शुभमन गिल इस मैच में भी बढ़िया पारी खेल सकते हैं, तो इन्हें भी अपनी टीम में जरूर रखें। हार्दिक पांड्या दो मैच चौंसठ रन। हार्दिक पांड्या बढ़िया लय में दिख रहे, क्या वापसी करी है हार्दिक पांड्या ने। ये तो बल्लेबाजी का रिकॉर्ड है, बल्लेबाजी बहुत अच्छी कर रहे हैं, गेंदबाजी भी बढ़िया कर रहे हैं और विकेट भी निकाले, तो हार्दिक पांड्या को अपनी टीम में जरूर रखें, क्योंकि ये बंदा आज के मैच में बल्ले से और गेंद से दोनों जगह बढ़िया परफॉर्मेंस करने वाला। लियाम लिविंगस्टन तीन मैच 98 रन। ये बल्लेबाज है या फिर तूफान है, ये बंदा ऐसा है ना, ये चलेगा तो फंटेसी में एक तरफा आपको पॉइंट्स दिलाएगा, बल्ले से भी और गेंद से भी, और चलेगा। आज के मैच में मुझे लग रहा है चलेगा, तो लियाम लिविंगस्टन को अपनी टीम में जरूर रखें। गेंदबाजों की बात करें तो अर्शदीप सिंह नौ मैच तेरह विकेट, बहुत अच्छा गेंदबाज है, सभी मैचों में किफायती भी रहता है, दो तीन विकेट भी निकालता है, तो अर्शदीप को अपनी टीम में जरूर रखें। राहुल चाहर चार मैच सात विकेट, क्या गेंदबाजी कर रहे हैं, मुंबई ने निकाला, पंजाब ने अपनाया और किंग्स की तरह गेंदबाजी करा। तो राहुल चाहर आज के मैच में एक या दो विकेट जरूर निकालेंगे, तीन विकेट भी निकाल सकते हैं, तो राहुल चाहर को अपनी टीम में जरूर रखें। मोहम्मद शमी दो मैच पांच विकेट, पहले मैच में तो मोहम्मद शमी ने तूफान ला दिया, दूसरे मैच में डेथ ओवर में बहुत अच्छी गेंदबाजी करी, तो शमी को जरूर रखें। शमी चाहे न्यू बॉल से विकेट निकालेंगे, न्यू से नहीं निकालेंगे तो डेथ ओवर में निकालेंगे, मतलब दो विकेट निकाल के देंगे, पॉइंट्स देने वाले हैं, तो शमी को अपनी टीम में जरूर रखें। उसके बाद लॉकी फर्ग्यूसन दो मैच खेला, चार विकेट। लॉकी फर्ग्यूसन के क्या कहने भाई साहब, इस मैच में भी ये दो तीन विकेट निकालने वाले हैं, मतलब लॉकी फर्ग्यूसन हमें बढ़िया पॉइंट्स देने वाले, तो इन्हें भी अपनी टीम में जरूर रखें। तो भाई लोग ये कुछ प्लेयर हैं जिनको मैंने बताया, आप इनके साथ ना अपनी फंटास्टिक क्रिकेट की टीम बना सकते हैं। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं ना, तो ये रही मेरी टीम। ये जो मैंने टीम बनाई है ना, बहुत ही ज़्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई है। अगर वो सारी एनालिसिस मैं वीडियो में करने लग जाऊँगा ना, वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप थक जाओगे, मैं बोर हो जाऊँगा, इसलिए मैंने सारी एनालिसिस ना पहले कर दी है। क्योंकि इंपॉर्टेंट क्या है, इंपॉर्टेंट ढंग की टीम बना के देना, वो ये रही है। बाकी अगर आपको मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले चार पाँच टीमें चाहिए ड्रीम इलेवन की, तो अभी तुरंत डिस्क्रिप्शन में जाओ, डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक मिल जाएगी, वहां पर आपको मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले ड्रीम इलेवन की चार पांच टीमें मिल जाएगी। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए, मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा फेक Telegram चैनल बना लिए गए हैं और आपको पता जब सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा होगा। सही जगह कैसे आएंगे, आपको इधर उधर और कहीं से मेरा Telegram ज्वाइन नहीं करना, बस जो डिस्क्रिप्शन में Telegram की लिंक मिलेगी वहीं से ज्वाइन करना है, या फिर जो कमेंट बॉक्स में पहला कमेंट होगा ना वहाँ पर मेरे Telegram की लिंक मिल जाएगी, वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। तो यही दो जगह से मेरा Telegram ज्वाइन करें, क्योंकि सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ कर दो लाइक, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की pitch report, match preview and fantastic pick के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.